ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। 2014 लोकसभा में गंगा चुनाव प्रचार का केंद्र बन गई है। जब मोदी की मौजूदगी में बीजेपी की सरकार बनी तो उनकी प्राथमिकता में भी गंगा रही। इस बार 2019 के चुनाव में कांग्रेस भी बीजेपी के रास्ते पर चलकर गंगा के सहारे अपनी नैया पार लगाना चाहती है। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस महासचिव और पूर्वी उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा एक बार फिर पूर्वी उत्तर प्रदेश में तीन दिवसीय गंगा यात्रा पर निकल सकती हैं। इस बार उनकी यात्रा पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी से शुरू होकर बलिया तक जा सकती है। कांग्रेस नेता के अनुसार प्रियंका इस महीने के अंत में मोटर बोट से बलिया जिले तक यात्रा करेंगी। कांग्रेस ने प्रियंका की इस यात्रा का नाम न्याय यात्रा रखा है। पूर्वी उत्तर प्रदेश की इस यात्रा के दौरान प्रियंका गांधी कांग्रेस के मैनिफेस्टो में बेरोजगारों को न्याय योजना के तहत सालाना बहत्तर हजार रुपए देने का जिक्र करने के साथ मोदी को गंगा सफाई के मुद्दे पर घेरने का भी काम करेंगी। बता दें कि प्रियंका की इस यात्रा की तारीख की घोषणा फिलहाल अभी नहीं की गई है।